हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का genuine Classes में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। कल एक वीडियो बनाया था, क्या दो डिग्री आप एक साथ कर सकते हैं? तो मैंने आपको बताया बिल्कुल दो डिग्री आप एक साथ कर सकते हैं। 30 सितंबर 2022 को यूजीसी का एक नोटिस जारी हुआ जिसमें कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं। अगर आप लोग वो गाइडलाइन फॉलो करते हैं तो दो डिग्री आप एक साथ कर सकते हैं। उस वीडियो पर बहुत सारे आपके कॉमेंट आए हैं और सबसे ज्यादा जो कॉमेंट है वो एक टॉपिक को लेकर है, सर हम b.Ed के साथ में कोई अन्य pg डिग्री या अन्य कोई डिग्री कर सकते हैं क्या? तो इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करेंगे क्या आप b.Ed कोर्स के साथ में अन्य कोई pg डिग्री यानी पोस्ट ग्रेजुएशन साथ में एम एम एस सी एम कॉम आप लोग कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये मैं आपको बताऊंगा। तो एंड तक आपको वीडियो को देखना है। जिसने अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप में से बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो अभी b.Ed कोर्स में एनरोल हुए हैं, जिनका हाल ही में एडमिशन हुआ है। अब वो चाह रहे हैं कि यार b.Ed तो हमारी हो ही रही है, b.Ed तो चल ही रही है, साथ में हम जो है एमए कर लेते हैं, एमएससी कर लेते हैं, एमकॉम कर लेते हैं, जिससे कि आगे की जो दो साल है वो खराब ना हो। आप बचाना चाहते हैं, दो ही साल में दो डिग्री करना चाहते हैं और अब ऐसा पॉसिबल भी है। पहले तो नहीं था, लेकिन जब 30 सितंबर 2022 को नोटिस आया है उसके बाद में पॉसिबल हो गया है कि एक समय पर आप दो डिग्री कर सकते हैं, जैसा कि मैंने कल आपको वीडियो में बताया। लेकिन आपको कुछ गाइडलाइन है जो ध्यान रखनी है। तो एक एग्जाम्पल से इसको समझेंगे। अगर आप राजस्थान विश्वविद्यालय से b.Ed कोर्स कर रहे हैं जो आपका रेगुलर कोर्स है, और आप b.Ed के साथ में ही जैसे एमए करना चाहते हैं, तो अब एमए आप कहां से करें? तो एमए आप किसी अन्य विश्वविद्यालय से कर सकते हैं या ओपन यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं जो आपका प्राइवेट कोर्स करवाए। किस प्रकार से भाई, जो नॉन कॉलेजिएट हो जिसमें आपको ओनली एग्जाम देनी पड़े, तो या तो आप कोटा ओपन, इग्नू जैसी जो ओपन यूनिवर्सिटी है उनसे कर सकते हैं, या इसके अलावा जो है ऐसे किसी विश्वविद्यालय से कर सकते हैं जो यहाँ पर प्राइवेट कोर्स करवाए। जैसे एमए आपका प्राइवेट हो जाता है, ओनली आपको एग्जाम ही देनी पड़ती है, तो आप लोग कर सकते हैं। तो अब ये पॉसिबल हो गया है, जिससे कि आपका समय भी बच जाएगा, दो ही साल के अंदर आपका b.Ed भी हो जाएगा और आपका एमए भी हो जाएगा। और दो साल के बाद में जब आप टीचर के लिए अप्लाई करेंगे तो आप first grade, second grade, third grade किसी के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आपका pg भी हो जाएगा और आपका b.Ed भी हो जाएगा। तो यहां पर एक अच्छा अवसर है, सुनहरा अवसर है। यूजीसी ने इसलिए किया है भाई विद्यार्थियों का समय बचे और यहां पर जो आपके हायर एजुकेशन है उसका लाभ आप लोग उठा पाए, ठीक है ना। तो बहुत सारे विद्यार्थी जो ऐसा कर भी रहे हैं। मेरा एक विद्यार्थी है, मैंने कल भी वीडियो में बताया था, बीकानेर का रहने वाला है, तो उसने b.Ed में एडमिशन ले लिया है, वो वहां पर b.Ed कर रहा है, उससे पहले उसने बीए किया था, तो अब वो एमए भी साथ में करना चाहता है। तो एमए का फॉर्म तो लगा दिया है उसने राजस्थान विश्वविद्यालय से प्राइवेट, और वो b.Ed कर रहा है महाराजा गंगा सिंह से। तो दोनों यूनिवर्सिटी अलग-अलग हो गई है, तो वहां पर वो कर पाएगा, ठीक है ना। तो आप लोग भी ऐसा ही कर सकते हैं। अगर आपको b.Ed के साथ में ही कोई pg डिग्री करनी है तो आप किसी ओपन यूनिवर्सिटी से या किसी ऐसी यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं जहां पर ओनली आपको एग्जाम देनी पड़े, क्योंकि यहां पर टाइमिंग मैच नहीं होनी चाहिए।
आपका जो क्लास का टाइमिंग है वो मैच नहीं होना चाहिए। बाकी आप रेगुलर भी कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है कि आप ओपन से ही करें दूसरी डिग्री, आप दूसरी डिग्री किसी रेगुलर Classes से भी कर सकते हैं, लेकिन आपका टाइमिंग सेम नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। कि मान लीजिए आप b.Ed का जो आपका क्लास का टाइमिंग है वही आपका एमए में हो रहा है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। आपकी Classes के टाइमिंग ओवरलैप नहीं होनी चाहिए, ये यूजीसी की गाइडलाइन में है और कल ये बात मैंने आपको समझा दी थी। तो जो भी विद्यार्थी Comment कर रहे हैं सर हम b.Ed के साथ में एमए कर सकते हैं क्या, एमएससी कर सकते हैं क्या, एमकॉम कर सकते हैं क्या, या कोई अन्य डिग्री कर सकते हैं क्या, बिल्कुल कर सकते हैं, बस यूनिवर्सिटी अलग होनी चाहिए और यूनिवर्सिटी सेम भी है तो आपकी जो टाइमिंग है वो ओवरलैप नहीं होनी चाहिए, इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। तो ये तो रही बात दो डिग्री की कि भाई b.Ed चल रही है, साथ में एक और डिग्री आप करना चाहते हैं जो दो साल की है, तीन साल की है, चार साल, जितने भी साल की है। अब काफी सारे विद्यार्थी होंगे जो b.Ed तो कर ही रहे हैं, साथ में कोई अन्य कोर्स करना चाहते हैं, आप कोई डिप्लोमा कोर्स करना चाहते हैं या कोई सर्टिफिकेट कोर्स करना चाहते हैं या कोई Degree Course करना चाहते हैं, तो वो भी कर सकते हैं, वो भी कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रहे आपकी जो Classes है उसका टाइमिंग ओवरलैप नहीं करना चाहिए और थोड़ा मोड का भी आप लोग ध्यान रखना कि कोर्स रेगुलर है या प्राइवेट है, इसका भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो b.Ed कर रहे हैं, साथ में कोई आरएससीआईटी जैसा सर्टिफिकेट कोर्स कर लिया तो कोई दिक्कत नहीं है, हो जाता है, वो कोटा ओपन कराता है। इसके अलावा और भी कोई अन्य कोर्स होते हैं, पॉलिटेक्निक कोर्स हो गया, आईटीआई हो गया, ये भी आप लोग कर सकते हैं। तो अब आपकी टेंशन खत्म हो गई है कि यार दो साल का b.Ed करो, उसके बाद दो साल एमएससी करेंगे तो चार साल आपके लगेंगे और चार साल बाद आप फर्स्ट ग्रेड के लिए एलिजिबल होंगे। लेकिन अभी आपने अगर जो है b.Ed में एडमिशन लिया है, साथ में आप किसी अन्य यूनिवर्सिटी से एमए कर रहे हैं, तो भैया दो साल के बाद ही आप लोग जो है फर्स्ट ग्रेड टीचर के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो काफी अच्छी यहां पर सुविधा कर दी है, अवसर मिल रहा है आप लोगों को, इसका आपको फायदा उठाना है। तो ये आपका डाउट था जो मैंने क्लियर कर दिया है। अभी भी कोई डाउट है जो दो डिग्री से संबंधित है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं और इस प्रकार का और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को Subscribe कर लें। धन्यवाद।